उतरप्रदेश के लोक सभा चुनाव में नम्मर बन की पार्टी बनने के बाद प्रमुख अखलेश यादव अब राश्टी फलक पर सपा को पहचान दिलाने की कवायाद में चुटे हैं जिसके तहट अब वो महराश्ट विधान सभा चुनाव में पूरा दमखम दिखाने के लिए उतर रहे हैं अखलेश यादव 18 और 19 ऑक्टूबर को महराश्ट के दो दिवसी दौरे पर पहुँच रहे हैं इस दोरान वो मालेगाओं और धूले में पार्टी के कारिकरम में शरकत करेंगे इसे महराश्ट सियासी फिज़ा को सपा के पक्ष में करने की स्ट्राइटरजी मानी जा रही है महराश्ट में सपा के नजर कॉंग्रेस की सियासी जमी पर है सपा ने महराश्ट में मुसलिम बहुल और उतरभारती मतदाताओं वाली सीटों पर चुनाव लड़नी की रणनीती बनाई है जिसके लिए उमीद्वारों के नामों का एलान भी शुरू कर दिया है अकलेश्यादव का फोकस उन इलाकों पर है जहां मुसलिम आबादी निरणयाक संख्या में है या फिर जिन जगाओं पर उतरप्रदेश में आने वाले लोग रहते हैं महराश्ट सपा के अध्यक्ष अबु आसेम आजमी ने कॉंग्रिस के नित्यतु वाले महा विकासा घारी से 12 सीटों की देमांड रखी है सपा की नजर मुंबई और उससे सटे ठाणे जिले की सीटों पर है और औरंगबाद जैसे मुसलिम बहुल विधान सबह सीटों पर अपने उमीदवार उतारने की पूरी तैयारी कर रखी है अबु आसिम आजमी ने महा विकासा घारी गठबंदन के साथ बिनाशीट शेरिंग के भिवंडी की दोनों विधान सबह सीट से प्रत्याशी उतारने का एलान किया है तो कॉंग्रेस ने भी भिवंडी से विधान सबत चुनाव लड़ने का एलान किया है भिवंडी पश्मी की तरहा ही मुस्लिम मतदाताओं का दबदबा भिवंडी की पूरी सीट पर भी रहा यही वज़ा है कि यहां से दो बार समाजवादी पार्टी जीत दर्ज करने में काम सपा की रईश शेक भिवंडी एस्ट सीट से विधायक है सपा इस बार एस्ट के साथ वेस्ट सीट से भी उमीदवार उतार रही है मुस्लिम बोटर इन दोनों ही सीट पर हार जीत तै करते हैं मुस्लिम बोटों के दम पर सपा दो बार शिवशेना से भिवंडी पूरी सीट पर शिकस्त दे चुकी है जबकि वेस्ट सीट पर कॉंग्रिस ने चुनाव लड़ने का प्लान बनाया है महराश्ट में सपा के दो वधायक है जिनमें मानकोश शिवाजी नगर सीट से अबुआजमी और भिवंडी इस्ट से रईस शेख है सपा इन दोन सीटों के साथ मुस्लिम बहुल वाली दस सीटों को और चुनित कर रखा है जहां से चुनाव लड़ना है इसी के तहट सपा अध्यक्ष 18 अक्टूबर को मुस्लिम बहुल माले गाउं में जन सभा करेंगे इसके लावा 19 अक्टूबर को धुले में राजनीती कार अक्रम में शर्कत करेंगे अकलेश ने यूपी के भी बड़े चहरों को महराष्ट की जिम्मेदारी दी है सपा महराष्ट में इंडिया गठबंदन के साथ चुनाव लड़ेगी अकलेश यादव सीटों को लेकर कॉंग्रेस पर दबाब बनाने की रनीती के तहत ही महराष् सीटे मिल सकती हैं इसके लावा कॉंग्रेस मुस्लिम बहुल दूसरी सीटे देने के लिए राजी नहीं होगे कॉंग्रेस के प्रदेश महासचेव शहा आलम ने कहा कि सपा भिवंडी और पश्च में दोनों विधान सपा शित्र मांग रही है लेकिन दोनों तो नहीं कम से क पश्चिम शेत से कॉंग्रेस ही चुनाव लड़ेगी सपा ने ये भी तैकर रखा है कि कॉंग्रेस अगर उसे सीट नहीं देती है तो वो अखेले चुनाव किसमत आजमाने के लिए पूरी तरहां से तयार है इसके लिए सपा ने अपने तयारिया शुरू कर दी हैं जिसके के लिए वो मुसलिम बहुत सीटों पर नजर गड़ाय हुए हैं हाला कि कॉंग्रेस बहुत ज्यादा सियासी स्पेस देने के मूट में नहीं हैं माराश्ट में सपा ने 2019 के विधान सभा चुनाव में साथ सीटों पर चुनाव लड़ा था जिसमें से दो विधायक जीते थे सपा को 0.22% वाले बोट मिले थे इस तरह से सपा को एक फीज़दी से भी कम बोट मिले थे सपा ने इस बार फिर से चुनावी में उतरने का फैसला बगिया है लेकिन मुसलिम बहुल बोटों वाली सीटों पर फूकस किया है सपको लगता है कि इंडिया गटबंदन में शामिल हो जाते हैं तो कुछ सीटे मिलती है तो आसानी से मुस्लिम बोटर उसके पक्ष में आ सकता है